Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. अन्य शब्दों में उसे यह चुनाव करना होता है कि क्या मोटरयान अधिनियम 1988 के अधीन या कर्मकार प्रतिकर अधिनियम 1923 के अधीन दावा किया जाए। इस धारा में इस बात पर बल है कि दावा दोनों अधिनियमितों के अधीन नहीं किया जा सकता। आगे और मुआवजे का दावा करने के लिए योजना में शामिल किए गए निर्वाचन के सिद्धांत की पुनरावृत्ति है। सिद्धांत जहाँ दो वैकल्पिक अधिकरणों में से कोई वादकार के लिए खुला है, वहाँ विवादास्पद मामले पर प्रत्येक अधिकारिता धारण कर रहा है और वह अन्य की वरीयता दे करके ऐसे अभिकरणों में से किसी एक का अपने उपचार के लिए आश्रय ले सकता है। उसे उसके विरोधी के विरुद्ध पश्चातवर्ती से किसी पश्चातवर्ती आश्रय से अपवर्जित किया जा सकता है। पूर्णतया मोटर यान अधिनियम की धारा एक सौ सड़सठ की योजना में दावेदार को अपवर्जित करते हुए शामिल किया गया है, जिसमें मोटरयान अधिनियम के प्रावधानों का आश्रय लेने से कर्मकार प्रतिकर अधिनियम का आश्रय उसमें अनुमत सीमित विस्तार के सिवाय लिया है। दावेदार जिसने कर्मकार प्रतिकर अधिनियम का आश्रय लिया है, मोटरयान अधिनियम की धारा एक सौ सड़सठ में मान्य एकमात्र अपवादों के अध्यधीन उस अधिनियम के प्रावधानों द्वारा नियंत्रित है।
मोटरयान अधिनियम की धारा एक सौ सड़सठ की भाषा पर और उपचारों के निर्वाचन के सिद्धांत का अनुसरण करते हुए कर्मकार प्रतिकर अधिनियम के अधीन कार्यवाही करने का विकल्प लेने वाला दावेदार मोटरयान अधिनियम के प्रावधानों में से किसी का आश्रय नहीं ले सकता या प्रोत्साहन प्राप्त नहीं कर सकता जो उसके अतिरिक्त है, जिसे विनिर्दिष्ट रूप से अधिनियम की धारा एक सौ सड़सठ द्वारा व्यावृत किया जाता है। अधिनियम की धारा एक सौ सड़सठ दावेदार को कर्मकार प्रतिकर अधिनियम के अधीन मोटरयान अधिनियम 1988 के अध्याय 10 के प्रावधानों का आश्रय लेने के लिए अधिकार प्रदान करती है। मोटरयान अधिनियम 1988 का अध्याय 10 उसके बारे में प्रावधान करता है, जो दुर्घटना के मामले में त्रुटि बिना दायित्व के रूप में ज्ञात है। मोटरयान अधिनियम 1988 की धारा 140 उसमें नियत मुआवजे का भुगतान करने के लिए यान के स्वामी पर दायित्व अधिरोपित करती है। यदि कोई त्रुटि यान के चालक या स्वामी के विरुद्ध साबित नहीं किया जाता। धारा 141 और 142 त्रुटि बिना दायित्व के आधार पर विशिष्ट दावा के संबंध में प्रावधान करती है और धारा एक उस पर बल देती है, जिस पर अधिनियम की धारा एक सौ सड़सठ द्वारा बल दिया गया है कि मोटरयान अधिनियम 1988 के अध्याय 10 के प्रावधान लागू होंगे। यदि दावा कर्मकार प्रतिकर अधिनियम के अधीन किया जाता है। अधिनियम की धारा 144 मोटरयान अधिनियम 1988 के अध्याय 10 के प्रावधानों को अभिभावी प्रभाव प्रदान करती है। स्टॉप।